Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं सुगम और मेरे चैनल पर फिर से एक बार आपका स्वागत है। तो आप लोगों की ही रिक्वेस्ट पे आज मैं जो ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं, जो अपने बच्चे को दूध पिलाती हैं, उनका एक डाइट प्लान लेके आई हूँ, क्योंकि मुझसे बहुत सारे ब्रेस्ट फीडिंग जो मदर है उन्होंने शिकायत की है कि आप ऐसी सारी चीज़ें सप्लीमेंट लेके आते हो, ऐसे बहुत सारे ड्रिंक लेके आते हो, ऐसे बहुत सारे डाइट प्लान लेके आते हो, लेकिन आप ब्रेस्ट फीडिंग मदर वालों के लिए कुछ भी नहीं लेके आते हो। तो आज मैं उनकी शिकायत को दूर करने वाली हूँ। जी हाँ, आज मैं आप लोगों के डाइट प्लान लेके आई हूँ, यानी सब कुछ ध्यान में रखते हुए कि आपकी हेल्थ भी बहुत अच्छी रहे, आपका बेबी का पूरा पेट भी भरे, आपके बेबी को फुल न्यूट्रिशन भी मिले और आप भी ब्रेस्ट फीड करवाते हुए उसको न्यूट्रिशन देते हुए अपने वेट को कम करें, यानी अपने वेट को रिड्यूस करें। देखिए, जब आप प्रेग्नेंट होते हो तब आप इतना अपनी डाइट पे ध्यान नहीं देते हो, I think खाते हो, सोचते हो कि हम ऐसी कुछ चीज़ें खाएं और थोड़ा बहुत इधर उधर का भी खाते हो, जिसकी वजह से वेट गेन हो जाता है, आप वेट गेन कर लेते हो। और उतना ज़्यादा I think कुछ लोगों की बॉडी पे डिपेंड करता है, कुछ लोगों की का बेबी बहुत ज़्यादा हेल्दी हो जाता है और मदर कमज़ोर हो जाती है। कुछ लोगों के साथ क्या होता है, बेबी बहुत दुबला पतला होता है और मदर काफ़ी हैवी हो जाती है। ये डिपेंड करता है सिचुएशन पे, डिपेंड करता है अपनी बॉडी की सिचुएशन पे। लेकिन कहीं ना कहीं वेट बढ़ता ही बढ़ता है। मेरे साथ भी हुआ था, मेरा स्टार्टिंग में फर्स्ट मंथ पे 58 था, लेकिन 9 मंथ होते होते 75 हो गया था। सो बहुत से लोग ऐसे हैं और कम मोस्टली I think 10-20% लोगों के साथ ऐसा होता है। सबका बढ़ता है, 80% लोगों का बढ़ता ही बढ़ता है। और उस समय हम इतना अपनी बॉडी पे ध्यान नहीं देते। जब बेबी, क्योंकि जब बेबी पेट में होता है तो सारी बॉडी बढ़ती है, पेट का यूट्रस, पेट बढ़ता है, यूट्रस बढ़ता है, मतलब फुल बॉडी पे फैट चढ़ता है। और जब हम बेबी को डिलीवर कर लेते हैं, बेबी हो जाता है, उसके बाद हमारे अंग जो हैं वो अपने शेप में आने लगते हैं और उस समय उनको मतलब बॉडी ज़्यादा वर्क करने लगती है। और उस समय अगर हम उनको प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं देंगे, प्रॉपर खाना नहीं देंगे, प्रॉपर मिल्क नहीं देंगे, तो हमारी बॉडी मतलब 100 से ज़्यादा रोगों का शिकार हो जाएगी। और मतलब ये ऐसी बीमारी है, ये ऐसी स्टेज होती है, अगर इस समय अपने आप को फिल नहीं किया, अपने आप को अच्छा खाना नहीं दिया, तो ये लाइफ टाइम की बीमारी आप लेंगे। और मतलब बहुत सारी बीमारियां हैं, कमर दर्द, सर दर्द, तो मैं छोटी छोटी बीमारियां गिना रही हूँ, उसके बाद बीमारियों का जो है पोथा लगता ही जाएगा। लेकिन अगर इस समय जो बातें मैं आज आपसे कहने वाली हूँ, अगर इन सारी चीज़ों का आपने ध्यान दिया तो आप वेट तो रिड्यूस करोगे ही करोगे, अपने बेबी को बहुत अच्छा मिल्क सप्लाई दोगे और आप भी काफ़ी खिले खिले से होगे, फेस काफ़ी ग्लो करेगा और पूरे दिन फिल रहोगे। देखिए, I know कि किसी भी मदर का एक डाइट प्लान आप नहीं ले सकते कि मैंने बोला आप 6:30 बजे लो तो आप 6:30 बजे ले लोगे, 7 बजे ले लोगे, ऐसा नहीं है। लेकिन फिर भी कोशिश करिए कि आप हर 2 घंटे पे खाइए, क्योंकि आप अपने बेबी को दूध पिला रहे हो और आपकी बॉडी से जो है कैलोरी बर्न हो रही है, ऑटोमेटिक बर्न हो रही है, क्योंकि आप उसे मिल्क पिला रहे हो। तो कुछ चीज़ें हैं इस वीडियो में बने रहिए। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है क्योंकि कुछ चीज़ें मैं डू और डोंट से बताऊंगी कि आपको क्या करना है, एक ये क्या नहीं करना है, उसके एक बहुत सिंपल सा डाइट प्लान। देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जो चीज़ नहीं करनी है वो है आपको मीन्स जैसे कि जो लोग सिगरेट पीते हैं या फिर शराब पीते हैं, यानी मादक पदार्थों का सेवन आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, यानी उसे ना कह देना है। करके मेडिसिन कम से, यानी जिनको सिजेरियन हुआ है वो जो एक हफ्ते दवाई चलती है वो लीजिए। उसके बाद मतलब जैसे बहुत से लोगों का होता है कि मुझे सर दर्द की गोली आज खा रहा हूँ, आज ये गोली खा रहा हूँ, आज वो गोली खा रहा हूँ, तो कोशिश करिए मेडिसिन कम से कम लीजिए, क्योंकि ये मेडिसिन आपके ब्लड में मिलेगा और ब्लड से ही आपका दूध बनता है जो अपने बच्चे को पिलाते हैं। तो आपके बच्चे को दवाई की ज़रूरत नहीं है। तो ये कोशिश करके, मतलब मेरे डॉक्टर ने मुझे बोला था कि उस समय सिर्फ आप बुखार की दवाई के अलावा और कोई भी दवाई मत लीजिए, तो हो सके तो दवाइयों को अवॉइड करिए। तीसरी चीज़ ये है कि तीखा खाना थोड़ा सा अवॉइड करिए, क्योंकि आपके बच्चे की सेहत के लिए वो नहीं अच्छा है। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है कि तीखा खाना आपको। चौथी चीज़ बादी वाली, जिससे कि आपकी बॉडी में गैस ना बने, आपका पेट ना फूले। ऐसा करने से क्या है कि आपके बच्चे को भी गैस्ट्रिक प्रॉब्लम होगी, क्योंकि आपके मिल्क में जो भी है, जो भी आपके ब्लड में है, वो सब आपके बच्चे को मिलेगा। तो ये सोच के चीज़ें खाइए कि जो चीज़ मैं खा रही हूँ जिससे मुझे गैस्ट्रिक की प्रॉब्लम हो रही है, मेरे बच्चे को भी होगी, और बच्चे बता नहीं सकते हैं। तो कोशिश करके ये सारी चीज़ें मत करिए। और अब मैं बताती हूँ कि आपको क्या करना है, उसके बाद मैं बताऊंगी कि डाइट प्लान बहुत सिंपल सा डाइट प्लान है, लेकिन बहुत इफेक्टिव है, क्योंकि सारे न्यूट्रिशन और सब कुछ होते हुए भी वो आपका वेट लॉस करेगा। तो चलिए अब मैं बताती हूँ कि आपको क्या करना है। आपको ये करना है कि आपको हर 2 घंटे पे खाना खाना ही खाना है, कुछ ना कुछ खाना है। वो अभी आगे मैं पूरा बताऊंगी कि क्या खाना है। 8 ग्लास पानी पीना ही पीना है, क्योंकि जो मिल्क है वो आपके दूध सॉरी आपके पानी और जो आप पीते खाते हो और आपके ब्लड से मिलता है। तीसरा, आपको 4 ग्लास दूध पीना ही पीना है। और चौथा, विटामिन सी से भरपूर आपको फ्रूट्स लेने हैं, क्योंकि वो जो है विटामिन सी क्या करता है, विटामिन सी अगर आप लोगे तो आपकी बॉडी में वो जो आयरन को एब्जॉर्ब करने में, यानी जब आप कुछ खाते हो तो ज़रूरी नहीं होता है कि उसका फुल पार्ट हमको मिल जाए, तो विटामिन सी जो भी चीज़ खाओगे उसका आयरन जो है आपकी बॉडी को देगा। और इस समय क्योंकि अगर आप C-सेक्शन भी कर रहे हो और अगर आप नॉर्मल डिलीवरी भी कर रहे हो तो ब्लड लॉस बहुत होता है, यानी एक्सट्रीम लेवल पे ब्लड लॉस होता है, जो हमारी बॉडी के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। तो उस ब्लड की पूर्ति के लिए हमें आयरन लेना ही लेना है। मेडिसिन आप थोड़े दिन खाते हो, लेकिन जो खाना खाते हो वो अगर आप विटामिन सी वाले फूड लोगे और आयरन वाली चीज़ें खाओगे तो विटामिन सी क्या करेगा, उस आयरन की मात्रा को अगर उसे बॉडी को 10% देना होगा तो वो उसके 30% निकाल के आपकी बॉडी में देगा। तो विटामिन सी वाले मतलब फ्रूट्स आपको खाने खाने हैं।
अब मैं बताऊंगी कि आपका डाइट प्लान क्या होना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि हमारा आज का डाइट प्लान क्या होगा। देखिए, डाइट प्लान जो उठना जागना ये हमारे हाथ में नहीं होता है, बच्चे के हाथ में होता है कि बच्चा जब सोएगा हम सोएंगे, बच्चा जब जागेगा तो हम जागेंगे, और भी बहुत सारे काम होते हैं मदर्स के पास, ये सारे कपड़े छोटे छोटे बच्चों के रखना, सब करना। लेकिन फिर भी कोशिश करिए कि डे जो है 6:30 से स्टार्ट करिए। सबसे पहले आपको क्या करना है, जिनको ब्रेस्ट मिल्क सप्लाई कम होती है वो रात में सौंफ का पानी उबाल के रख दें उसे एक कप, और मॉर्निंग में उसे हल्का गुनगुना करके पिएं। जिन लोगों की ब्रेस्ट सप्लाई ठीक है उनको ये नहीं करना है। उनको क्या करना है, उनको रात में एक चम्मच मेथी दाना डाल के पानी में रख देना है, सुबह हल्का गुनगुना करना है, then वो एक कप लेना है। उसके साथ आपको जो आपकी दादी नानी मम्मी सास आपने जो भी लड्डू बनाए हों, गोंद, इस समय ठंड है तो गोंद अवॉइड करिएगा, कोशिश करिएगा अजवाइन और हल्दी और ये जो सौंठ वाले लड्डू बनते हैं वो 2 लड्डू और एक कप दूध के साथ आपको ये लेना है, ठीक है। सुबह 6:30 बजे आप ये ले लीजिए। उसके 2 घंटे बाद यानी 8:30 बजे फिर आपको क्या करना है, 3 चपाती लीजिए। नॉर्मल लोग 2, लेकिन जो है समय आप ब्रेस्ट फीड करवा रहे हो तो 3 चपाती, ढेर सारी हरी सब्जी ये आपको लेना है। अगर आप ये नहीं प्रेफर करते हो, मॉर्निंग में कुछ लोग खाना नहीं प्रेफर करते हैं, तो आपको क्या करना है, आपको ढोकला लेना है या फिर इडली लेनी है। अगर आप एग खाते हो तो 4 एग येलो पार्ट निकाल के एग बाइट लेना है आपको, और उसके साथ 1 कप चाय आप ले सकते हो। तो इस तरह आपको 8:30 ये हुआ। उसके बाद टाइम आता है, मतलब 2 घंटे बाद फिर आपको क्या करना है, 8:30 से 9:30, साढ़े के बाद आपको आइए थोड़ा सा बहुत जो है 11:30 बजे हो सके तो लिक्विड पे रहिए। लिक्विड मीन्स टमाटो सूप, ठंड है तो आप टमाटो सूप फ्री होके ले सकते हैं, टमाटो सूप लीजिए। Then उसके बाद आपको अपने लंच पे आना है 1:30 बजे। 3 रोटी लेनी ही लेनी है, 3 कप राइस ले, 3 कटोरी राइस लेना ही लेना है। राइस को स्किप मत करिएगा, ब्राउन राइस वाइट राइस जो भी है वो लेना है। बहुत सारी वैरायटी आपको रखनी है, खूब सारा ग्रीन सब्जी, सांभर, दही। दही तो इस समय मत लीजिए क्योंकि ठंड है। जिनके यहाँ ठंड नहीं है तो वो दही छाछ भी रख सकते हैं। और अगर आप चिकन मतलब कि नॉन वेज खाते हो तो नॉन वेज आप रखिए। जितनी ज़्यादा से ज़्यादा वैरायटी आप, जितने ज़्यादा से ज़्यादा कलर हैं शामिल करिए और बहुत सारा सैलड शामिल करिए। इससे क्या होगा, आपका पेट भी जो है उसमें भी फाइबर जाएगा, पेट बहुत अच्छे से क्लीन होगा और गैस्ट्रिक प्रॉब्लम नहीं होगी, आपके बच्चे को भी गैस्ट्रिक प्रॉब्लम नहीं होगी। उसके बाद खाना खाने का थोड़ा आराम आराम करिए, बच्चे को देखिए। Then उसके बाद 4 बजे फिर आप लीजिए बादाम ले सकते हैं, काजू ले सकते हैं, मखाने ले सकते हैं, या फिर ढोकला, इडली, पोहा, उसके साथ 1 कप चाय लीजिए। Then evening में फिर जैसे कि आपने 4, 6, 7 बजे आपको क्या करना है, फिर एक लिक्विड कोई चीज़ लीजिए, सूप लीजिए, वेजिटेबल सूप लीजिए। अगर आप नॉन वेज खाते हो तो चिकन सूप, चिकन सूप लीजिए। और रात में 8 बजे फाइनली फिर जैसे मान लीजिए दोपहर जैसा ही खाना आपको लेना है, लेकिन आप जैसे 3 रोटी आपने लिए तो आप 2 रोटी कर दीजिए, 3 कटोरी चावल लिया तो 2 कटोरी चावल कर दीजिए। तो इस तरह से ये आपका डाइट प्लान है, क्योंकि आप अपने बच्चे को दूध पिला रहे हो तो मान के चलिए ये सारी चीज़ें आपके बच्चे में जाने वाली है और आपकी बॉडी पे फैट नहीं चढ़ने वाला है। एक चीज़ ध्यान रखिए, चीज़ों का सेवन मत करिएगा वरना आपको कोल्ड और कफ हो जाएगा। और शाम को जो मैंने टी बोली है उसके साथ आप जो लड्डू हैं सोट के वो भी ले सकते हैं। इस समय आप कोई भी drink, green coffee, green tea ये सब मत लीजिए, आपके बेबी के हार्मफुल रहेगा, क्योंकि अगर वो आपकी बॉडी में जाएगा और वेट लॉस करेगा और क्योंकि उसमें बहुत सारे ऐसे केमिकल्स होते हैं जो आपकी बेबी के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। तो हो सके तो इन चीज़ों से अपना वेट लॉस मत करिए। खाना खाइए, बच्चे को दूध पिलाइए, ऊपर का दूध मत दीजिए, अपने ही दूध से उसका पेट भरिए, तो ऑटोमेटिक आपका वेट लॉस होगा। और हाँ, एक चीज़ मैं और डिस्कस करने वाली हूँ कि जिनका भी सी सेक्शन नॉर्मल जैसा भी हुआ है, बेल्ट जरूर लगाइए। फर्स्ट डे से बेल्ट लगाना स्टार्ट करिए, या फिर आप जो एक रैपिंग पेपर आता है, पॉलीथीन वाला रैपिंग पेपर आता है, अगर जो बेल्ट से नहीं कंफर्ट करते हैं और अभी आपका सिजेरियन हुआ है या फिर हुआ है, तो आप उसको लपेटना स्टार्ट करिए। मॉर्निंग में उठिए, नहाइए, अपना पट्टी वट्टी कीजिए, उसके बाद उस प्लास्टिक को बहुत अच्छे से पेट पे कस के बांधिए, क्योंकि जितना ज़्यादा आप कस के बांधेंगे उतना ज़्यादा यूट्रस श्रिंक होना स्टार्ट होगा और अपने लेवल में आ जाएगा, क्योंकि अभी वो फैला था, बेबी ने पूरा स्पेस लिया हुआ था, तो उसको बैक होने की भी जरूरत है। तो बेल्ट भी लगाइए या फिर ये वाला करिए, चाहे नॉर्मल हो चाहे सी सेक्शन के थ्रू हो, तो इस तरह से करिए। बहुत जल्दी पेट अंदर जाएगा, वेट लॉस होगा, फेस भी कोई बीमारी नहीं आपको होगी, बच्चा भी हेल्दी रहेगा, बच्चे को हर पोषण मिलेगा। फ्रूट्स ऐड करिए, लेकिन मैंने बोला है विटामिन सी वाले फ्रूट्स आपको ऐड करना है। तो वीडियो थोड़ा सा लंबा है, लेकिन I think आप सबके लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो कोई भी ड्रिंक आपको नहीं लेना है, कोई भी आपको मादक पदार्थ नहीं लेने हैं, तो इस तरह इन सब चीज़ों का ध्यान रखें। I hope guys आपको ये मेरा अच्छा सा वीडियो होगा। मेरी जितनी भी सिस्टर्स हैं जो ब्रेस्ट फीड करवाती हैं उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, और हेल्पफुल रहा हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। तो मिलती हूँ बहुत ही जल्दी एक नए वीडियो के साथ।